नमस्कार विद्यार्थियों, ऑनलाइन कक्षाओं में आपका स्वागत है। हम अध्ययन करें कक्षा दस और हमारा जो विषय है हिंदी। हिंदी में हमारी जो पाठ्य पुस्तक है क्षितिज, और क्षितिज में हमारा जो अध्याय है चौदहवां, लक्ष्मी नारायण रंगा, और उनके द्वारा लिखित जो रचना है अमर शहीद, जिसमें सागरमल गोपा जेल में कैद हैं और उनके ऊपर किस प्रकार से अत्याचार किए जा रहे हैं और किस प्रकार से उनको जेलर है और जो पुलिस अधीक्षक गुमान सिंह हैं, तो महारावल जो जसवंत सिंह हैं जो हैं, जवाहर सिंह जो हैं, तो उनसे माफ़ी मांगने के लिए बार बार प्रताड़ित कर रहे हैं, लेकिन सागरमल जो है वो उनसे माफ़ी नहीं मांगना चाहता महारावल जवाहर सिंह जी से। तो कहते हैं कि वो हमारे अन्नदाता हैं, जेलर कहता है, फिर गुमान सिंह भी कहते हैं कि वो हमारे अन्नदाता हैं, तुम उनसे माफ़ी मांग लो। और जेलर कहते हैं कि तुम्हारे जो माता पिता हैं, कि तुम्हारे पिता जो है तुम्हारे वियोग के कारण से मर गए हैं, तुम्हारी माता बीमार है, बीमार रहती है, वो भी तुम्हें याद करती रहती है, तुम्हारे भाई तुम्हारे लिए दुखी हैं और तुम्हारी पत्नी भी तुम्हारे लिए काफ़ी दुखी रहती है, तो तुम उन सभी को दुखी क्यों कर रहे हो, माफ़ी मांग लो, है ना, और तुम्हें यहाँ से स्वतंत्र कर देंगे। तो वो स्वीकार नहीं करता, वो कहता है कि नहीं, भारत माता जो है तो उसके लिए जो मेरे घर वालों के जो आंसू हैं तो वे फूलों के समान हैं, तो मैं अपनी जो भारत माता है तो उसके होंठों पर प्रसन्नता देखना चाहता हूँ, तो इसके सामने मेरा जो परिवार है उसकी जो कराहा कह सकते हैं, जो दुख है, वो कुछ भी नहीं है। तो जेलर कहता है कि तुम मेरी बात मानो, व्यर्थ में अपने प्राणों को क्यों गंवा रहे हो, और इससे कोई फ़ायदा तो है नहीं है। और जो महारावल जवाहर सिंह हैं कोई पराये नहीं है, वो अपने अन्नदाता ही हैं, और उनको पिता समझकर माफ़ी मांग लो। तो इस प्रकार से वो कहता है, जो कि हमने भाग दो के अंतर्गत पढ़ा था, और आज हम जो है भाग तीन के अंतर्गत पढ़ रहे हैं कि उसको सुनकर, जेलर की बात को सुनकर सागर के मन में कैसा भाव उठता है और किस प्रकार का व्यवहार जो है वो सागर करता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं भाग तीन के अंतर्गत हम कि सागर चिल्लाकर कहते हैं, नहीं कभी नहीं, उस खूनी दरिंदे से माफ़ी। अब कौन सा खूनी दरिंदा, यानी कि जो महारावल जवाहर सिंह हैं उसको खूनी दरिंदा कहा गया है कि जिसने जैसलमेर की सारी जनता के भविष्य को अंधेरे में ढक रखा है, जिसने कानून और अदालत को काली कठपुतली बना रखा है, जो चोर डाकू और खूनियों के बलबूते पर राज्य चला रहा है, उससे माफ़ी धत कभी नहीं। अब धिक्कार है कि उससे तो कभी नहीं माफ़ी मांगूंगा मैं। जेलर कहते हैं तो वे तुझे मार डालेंगे, अब उनका कानून उनका दंड तेरे इस घमंड को चूर चूर कर देगा। तुम्हारे, और तुम्हारे के बाद में बात जो अधूरी रहेगी कि तुम्हारे, यानी कुछ भी वो कर सकते हैं महारावल जो जवाहर सिंह हैं, कि उन्हीं का कानून है, उन्हीं का दंड है, और वो तेरे इस घमंड को चूर चूर कर देंगे।
सागर कहता है, कानून और दंड के काले हाथ फूल को डाली से नोच कर मसल सकते हैं जेलर साहब, पर उसकी महक नष्ट नहीं कर सकते। अब सागर कहते हैं कि जो कानून और जो दंड के काले हाथ है ना, वे फूल की डाली को नोच तो सकते हैं, बिखेर सकते हैं, तोड़ सकते हैं, लेकिन उसकी जो महक है उसको वो नष्ट नहीं कर सकते। महक तो हवाओं की धरोहर होती है जो फैले बिना नहीं रहती। धरोहर मतलब उनकी जो थाती कह सकते हैं, उनका जो प्राकृतिक रूप से उनको प्राप्त हुआ है। वे मेरे तन को दबा सकते हैं, मेरे मन को नहीं। मुझे मार सकते हैं, मेरी भावना को नहीं, मेरी आत्मा को नहीं मार सकते वो। तो जेलर कहता है, देख मैं तुझे समझाता हूँ, तू मान जा, नहीं तो ये तेरी बोटी बोटी नोच लेंगे, तुझे ये ऐसी यातनाएं देंगे कि पत्थर का कलेजा भी दहल जाएगा। अब वो धमका रहा है इसको सागर को कि देख तेरी बोटी बोटी नोच लेंगे अगर तू माफ़ी नहीं मांगेगा तो, और तुझे ऐसी यातनाएं देंगे कि पत्थर का कलेजा है ना, जो अपने आप को कहते हैं कि मैं भयभीत नहीं होता, डरता नहीं हूँ, तो ऐसे पत्थर दिल कलेजा जो है, पत्थर कलेजा भी दहल जाएंगे। <coughs> तो सागर अचानक, ये दुख और यातनाएं स्वतंत्रता की आग में घी सींचने का काम करेंगे जेलर साहब। और कहते हैं कि अगर आप ये मुझे दुख दे रहे हैं, जो यातनाएं दे रहे हैं ना, तो जो स्वतंत्रता की आग है उसमें ये घी सींचने का काम करेंगी। जितना इस तन को सताया जाएगा उतना ही प्राणों की लो और तेज होगी। स्वतंत्रता का कमल शहीदों के रक्त सरोवर में ही उगता है, बढ़ता है। और रुक कर सांस लेते हैं, जैसे बोल रहे हैं लगातार कि जो स्वतंत्रता का कमल है वो शहीदों के रक्त सरोवर में ही उगता है। और स्वतंत्रता सहजता से नहीं मिलने वाली है, बल्कि शहीद जो हैं उसके लिए बलिदान हो जाएंगे, अपने रक्त के जो नदियां बहा देंगे, सरोवर बहा देंगे, तो उसी के अंदर ही जो स्वतंत्रता का कमल है वो खिलेगा। तो जेलर कहता है, अरे पगले, ये तेरे पांव तोड़ देंगे, तेरे हाथ तोड़ देंगे, तुम्हारी आंखें फोड़ देंगे, तुम्हारे प्राण ले लेंगे। तो सागर कहता है हंसते हुए कह रहे हैं, मातृभूमि के दीवाने तन का जीवन नहीं मन का जीवन जीते हैं। अब तन का जीवन नहीं मन का जीवन जीते हैं कैसे? कि शरीर तो क्षणभंगुर है, नश्वर है, लेकिन जो मन है हमारा वो मातृभूमि के प्रति अर्पित है, तो हम मन का जीवन जीते हैं। फिर मेरे पांव टूटे पर यदि मेरे देश का एक कदम आगे बढ़े, मेरे हाथ टूटने पर यदि देश के हाथ थोड़े मजबूत होते हों, मेरी आंखें फूटने से यदि देश को नई नज़र मिलती है, मिले, मेरे प्राण लेने से यदि देश को नया जीवन मिले, तो मैं इसे खोना अपना परम सौभाग्य मानूंगा। अब इसमें सागर कहता है कि अगर मेरे जो पाँव तोड़ दें तोड़ देंगे ये जो है, तो उससे मुझे कोई परवाह नहीं है, लेकिन ऐसा तो होगा कि मेरा देश एक कदम आगे बढ़ेगा। अगर मेरे हाथ टूटते हैं तो उससे यदि मेरे देश के हाथ थोड़े मजबूत होते हैं और मेरी आंखें फोड़ने से यदि मेरे देश को नई नज़र मिलती है, नई दृष्टि मिलती है और मेरे प्राण ले लेने से देश को एक नया जीवन मिलता है, तो मैं इसे खो देना, यानी कि अपने जीवन को खो देना परम सौभाग्य मानता हूँ अपनी मातृभूमि के लिए। मेरा नाम सागर है जेलर साहब, मेरी गहराइयों को तोप और तलवार हिला नहीं सकती। अब देखिए अपने नाम की सार्थकता को बता रहे हैं सागर मलगोपा जो है, वो कहते हैं मेरा नाम सागर है कि सागर के अंदर हर एक चीज़ समाहित हो जाती है, बड़ी से बड़ी और छोटी से छोटी जो चीज़ है। तो कहते हैं जेलर साहब मेरी गहराई को तो तोप और तलवार कैसे हिला सकती हैं? तो जेलर, अब तुझे कैसे समझाऊं, मेरा तो यही कहना है। अब बाहर से गुमान सिंह बोलता हुआ आता है, उसके हाथ में बैंत है, वह गुस्से में नजर आता है, साथ में बीरबल आदि भी हैं, जो सिपाही वगैरह थे ना उसके, तो वो साथ में है। फिर गुमान, यह आपका कहना नहीं मानेगा जेलर साहब, मेरा कहना मानेगा। अब देखिए जेलर और गुमान के बीच में बातचीत हो रही है कि जेलर साहब ये आपका कहना नहीं मानेगा, क्योंकि जेलर साहब जो हैं वो भी तो आ, सागर के पास इसलिए आए थे ना कि महारावल जवाहर सिंह से वो माफ़ी मांग ले और अपने साथियों के नाम बता दे, तो सागर ने मना कर दिया है। तो गुमान सिंह बाहर खड़ा खड़ा ये बातें सारी सुन रहा था, तो अपने हाथ में बैंत लिए हुआ आता है और साथ में गुस्से में है और साथ ही साथ उसके जो सिपाही थे वो भी साथ में है। तो गुमान आता है जब, तो गुमान कहता है कि आपका ये कहना नहीं मानेगा कि आप बातों से मना रहे हैं इसको, ये तो मेरा कहना मानेगा, आपकी मीठी चाल से यह बस में नहीं आएगा, लातों की भूत बातों से नहीं मानते, यानी कि ये तो पिटाई करनी पड़ेगी इसकी, लातों के भूत हैं ये तो बातों से नहीं मानते, ये मुहावरा वैसे तो। आज मैं इसे वो मज़ा सिखाऊंगा कि लोग सदियों तक याद रखेंगे, आपको महारावल साहब याद फरमा रहे हैं। अब याद फरमाना मतलब कि आपको बुला रहे हैं वो। तो जेलर सागर की ओर देखता है और हल्का सा कांप कर बाहर चला जाता है। और गुमान अब क्रोध, काफ़ी क्रोध में है। और हाँ तो सागर बता, तूने रेजिडेंट एलिंगटन को गुप्त पत्र कैसे भेजे? तूने जवाहरलाल नेहरू को, जयनारायण व्यास और हीरालाल शास्त्री व दीवान को पत्र क्यों लिखे? बोल नहीं तो आज तेरा खून पी जाऊंगा। तूने मेरी और महारावल की बहुत निंदा की है, बोल नहीं तो तुझे कच्चा चबा जाऊंगा। और दांत पीसता है, यानी काफ़ी क्रोध में है। जब क्रोध में कोई व्यक्ति होता है तो वो दांत पीसने लगता है। तो अत्यंत क्रोध में है कि तुमने जो है मेरे खिलाफ जो है, महारावल के खिलाफ जो है और रेजिडेंट जो एलिंगटन को पत्र क्यों लिखा, जवाहरलाल नेहरू को, जयनारायण व्यास को व्यास को और हीरालाल शास्त्री को और दीवान को पत्र क्यों लिखे तुमने? मैं तेरा आज खून पी जाऊंगा, बोल तूने ऐसा क्यों किया? सागर कहता है सच्चाई कहने का हर इंसान का हक है गुमान सिंह है, तुम्हारे काले कारनामों का पर्दाफाश।
अब सागर कहते हैं सहज भाव से कि सच्चाई तो कहने का हर एक इंसान को हक है, गुमान सिंह है, तुम्हारे काले कारनामों का तो पर्दाफाश तो करना ही था, बताना ही था। और गुमान सिंह जो है जोर से बैंत मारता है उसके, किसके? सागर के। काले कारनामों का पर्दाफाश और, और कर, फिर दो तीन बैंत और मार देते हैं। लगता है तेरी मौत ही तुझे नागपुर से जैसलमेर खींच लाई है, लगता है तेरी मौत मेरे हाथों ही। अब यानी कि काफ़ी क्रोध में है गुमान सिंह है, तो बात कर रहा है, साथ ही साथ उन सागरमल के बैंत भी मार रहा है, डंडे, मोटे डंडे जो हैं वो मार रहा है उसके। तो सागर कहते हैं मुझे मौत नहीं, मेरी जन्मभूमि का प्यार यहाँ खींच लाया है। अब क्योंकि नागपुर चले गए थे, नागपुर से पुनः जो है जैसलमेर में आते हैं, जैसलमेर में आके तो महारावल के खिलाफ जो है वो मोर्चा खोलते हैं और ये पकड़ लिए जाते हैं सागरमल गोपा जो है। तो सागरमल कहते हैं कि मुझे मौत नहीं है, मेरी जन्मभूमि का जो प्यार है वो यहाँ खींच लाया है, मेरी मौत नहीं, लगता है सामंत शाही की मौत मुझे यहाँ खींच लाई है। वो सागरमल अभी भी किसी प्रकार से भयभीत नहीं है। वो कहते हैं कि मेरी मौत नहीं बल्कि ये तो सामंत शाही की मौत मुझे यहाँ पे खींच लाई है कि सामंत शाही जो ख़त्म होने वाली है यहाँ। लगता है सामंत शाही की अर्थी में मेरा कंधा लगेगा, लगता है महाराज और तुम दोनों। अब गुमान सिंह बीच में बात को रोकता है उसकी, चुप रह बदतमीज, तेरी जुबान खींच लूँगा, और ज़ोर से पुकारता है। अब बीरबल आ गया वहाँ पे। अब बीरबल से कह रहे हैं अहमद इसे ले जाओ और मचा माचा चढ़ाओ, इसके मुँह है, नाक, आँख और निचले अंगों में मिर्च भर दो। माचा चढ़ाओ मतलब इसको कि बहुत ज़्यादा पिटाई करो, ठीक है ना। और इसके जो नाक है, मुँह, आँख, यानी कि जो भी ज्ञानेंद्रियाँ हैं, कर्मेंद्रिय कह सकते हैं, तो उनमें सभी में जो है मिर्च डाल दो, मिर्च भर दो। इसकी ऐसी हालत कर दो कि यह मौत के लिए भीख मांगे और मौत भी इसे भीख न दे। खींच डालो इसकी खाल। और वे सभी जो लोग हैं आकर ज़बरदस्ती सागरमल को घसीट कर बाहर ले जाते हैं। गुमान सिंह कोठरी में कुछ सोचता हुआ चक्कर लगाता है, लगता है कोई भयंकर निर्णय लेने वाला है। थोड़ी देर में सागरमल की दिल दहला देने वाली चीखें सुनाई देती हैं और उन लोगों का अट्टहास, अट्टहास मतलब कि जो हंसी की आवाज़ है वो सुनाई देती है। गुमान सिंह भी सागरमल का चीखना सुनकर मुस्कुराता है। सागरमल अब पर्दे के पीछे से आवाज़ आ रही, नहीं नहीं, अरे मेरी टांग चीर रही है, अरे मेरे प्राण निकल रहे हैं, अरे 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 मेरी आंखों में मिर्च डाल दी, आह अरे अरे मुझे छोड़ दो, अरे राक्षसों बस करो, अरे अरे ये मिर्च मेरे मेरे मत चढ़ाओ, अरे मेरे रोम रोम में आग लग गई है, छोड़ दो मुझे। अब थोड़ी देर आवाज़ आती है, फिर वे लोग हंसते हुए अर्ध बेहोश कराते हुए सागरमल को लाते हैं।
उससे चला नहीं जाता, लड़खड़ाता हुआ चलता है। उसके मुँह आँख नाक में मिर्च दबी नजर आ रही है। निचले अंगों, उसके निचले अंगों में मिर्च की लुगदी चढ़ाई गई, चढ़ाई हुई है। उसकी धोती खून से तरबतर है। लाकर वे उसे छोड़ देते हैं, वह धम से गिर जाता है। वे सभी जोर से हंसते हैं। सागरमल दर्द से तड़पता है, उसके मुंह से चीख निकलती है। अब देखिए किस, कितना अधिक निर्ममतापूर्ण जो व्यवहार है वो किया जा रहा है। किस प्रकार से देश को आज़ाद करवाने वालों ने अपने प्रत्येक अंग जो है तो उसके ऊपर जो मिर्च का लेप भी लगवा लिया है। किस लिए? सिर्फ अपनी मातृभूमि, हमारी जो मातृभूमि भारत भूमि जो है उसको आज़ाद करवाने के लिए और जो सामंतशाही है उसको दूर करने के लिए। चाहता तो सागरमल गोपा जो है माफ़ी मांग सकता था और अपने साथियों के नाम बता के बच भी सकता था, लेकिन सागरमल ने ऐसा नहीं किया। अब देखिए किस प्रकार से उनके द्वारा, गुमान सिंह द्वारा कितना अधिक निर्ममतापूर्ण जो है, पशुतापूर्ण जो आचरण है वो किया जा रहा है। तो चलिए देखते हैं आगे कि गुमान सिंह हंसता हुआ जेब से कागज़ निकालकर सागर अपनी जान बचाना चाहता है तो मेरा कहना मान, इस माफ़ी नामे पर दस्तखत कर दे। अब देखिए बात घूम फिर कर वहीं पे आ रही है कि हर कोई चाहता है कि सागरमल जो है वो माफ़ीनामे के ऊपर दस्तखत कर दे। तो गुमान सिंह कहता है कि अपनी जान बचाना चाहता है तो मेरा कहना मान और इस माफ़ीनामे के ऊपर दस्तखत कर दे। लेकिन सागरमल जो अर्ध बेहोशी की हालत में था, अब वापस चैतन्य अवस्था में आ चुका, चीख कर बोलते हैं, मेरे मौत के पैगाम पर दस्तखत दस्तखत करा ले गुमान सिंह, पर माफ़ीनामे पर जीते जी दस्तखत नहीं करूँगा। तुम लोगों ने पहले भी नारकी यात्राएं देकर मुझे गफलत में दस्तखत करा लिए और मुझे नाहक बदनाम किया। अब ऐसा पहला पहले भी हो चुका है सागरमल के साथ में कि ये इनको यातनाएं दी गई जेल में डालकर और इनसे जो धोखे से माफ़ीनामे के ऊपर दस्तखत करवा लिए और इनको बदनाम किया गया कि सागरमल जो है वो महारावल का ही आदमी है। लेकिन अब सागर कहता है कि मैं वैसा नहीं करूँगा, अब मैं हाथ कटवा सकता हूँ पर किसी कागज़ पर दस्तखत नहीं करूँगा। तो गुमान सिंह तू क्या नहीं करेगा, तेरी छाया करेगी। तूने गुमान सिंह का गुस्सा नहीं देखा, यह तो माफ़ीनामे पर दस्तखत कर दें। और कहते हैं कि यह देख, यह तो माफ़ीनामे पर दस्तखत कर दे। अब बीच में बात काटते हुए सागरमल कहते हैं, ताकि माफ़ीनामा दिखाकर तुम मुझे जनता की नज़रों में गिरा सको, दस्तखत करके जनता और सरकार को बता सको कि मुझ पर कोई अत्याचार नहीं किया जा रहा है। गुमान सिंह है, तुम्हारी यह साजिश सफल नहीं होगी। अब देखिए वो कहता है कि अगर मैंने इस माफ़ीनामे के ऊपर दस्तखत कर दिए तो तुम लोगों से कहोगे, जनता से कहोगे कि हमने कोई अत्याचार नहीं किया है, है ना, और तुम्हारी यह जो साजिश है वो कभी सफल नहीं हो सकती।
साजिश का मतलब षड्यंत्र जो है वो सफल नहीं होगा। तो गुमान सिंह व्यंग्य में हंसता है कि गुमान का हर मोहरा ठीक जगह पर बैठता है सागरमल, अगर तूने इस, इन कागज़ों पर दस्तखत नहीं किए तो तुझे मिट्टी का तेल छिड़ककर जिंदा जला दूंगा। वो कहते हैं कि अगर तूने इस पे कागज़ पे दस्तखत नहीं किए ना, हस्ताक्षर नहीं किए, तो मैं तुझे मिट्टी का तेल डालकर जिंदा जला दूंगा। और सागर कहता है और, और क्या, और उस आग में तुम्हारा साम्राज्य जल जाएगा, जनता तुम लोगों को नहीं जीने नहीं देगी, इससे वो क्रांति होगी कि तुम्हारे जुल्म के शासन की नींवें तक हिल जाएंगी। और सागरमल कहता है कि अगर तुमने मुझे जला भी दिया ना तो मेरे साथ साथ जो तुम्हारा जो साम्राज्य है ना वो भी जल जाएगा और जनता तुम लोगों को जीने नहीं देगी। इससे वो क्रांति होगी कि तुम्हारे जो जुल्म के शासन की नींव है वो हिल जाएगी। तो गुमान कहते हैं, गुमान सिंह ने कच्ची गोलियां खेलना नहीं सीखा है। सागर, तुमने जगह जगह पत्रों में लिखा है कि लिखा है कि इस अत्याचार को नहीं सह सकता, इससे तो आत्महत्या ही करना अच्छा है। हंसता हुआ खूनी भेड़िए सी नज़र टिकाकर, समझे कि नहीं। अब देखो गुमान सिंह कहता है कि मैंने भी कोई कच्ची गोलियां नहीं खेली हैं कि तुमने अपने पत्रों में जगह जगह लिखा है कि मैं इस अत्याचार को नहीं सह सकता, जो जैसलमेर में गुंडा राज है उसको सह नहीं सकता हूँ, और इससे तो आत्महत्या करना ही अच्छा है। तो अब तुम समझे या नहीं समझे? तो सागर कहता है समझ गया, तुम मेरी हत्या पर आत्महत्या का कफन ओढ़ाने की कोशिश करोगे, पर भारत की जनता तुम्हारी इस चाल को मात दे देगी। अब सागरमल कहता है कि समझ तो मैं गया हूँ कि तुम मुझ-, मेरी हत्या करोगे, लेकिन आत्महत्या जो है वो घोषित कर दोगे कि उसने आत्महत्या कर ली, लेकिन भारत की जनता तुम्हारी इस चाल को मात दे देगी, हरा देगी। तो गुमान कहता है नहीं, कभी नहीं, तेरे परदादे ने भी आत्महत्या की थी, यह तो तुम्हारा पुश्तैनी रोग है। अब देखिए किस प्रकार से कह रहे हैं गुमान सिंह कि तुम्हारे परदादे ने भी, तेरे परदादे ने भी आत्महत्या की थी, और यह तो तुम्हारा पुश्तैनी रोग है। पुश्तैनी मतलब कि पीढ़ी दर पीढ़ी चला रहा है ये, कि कोई ना कोई आत्महत्या करता ही है। तो सागरमल जो है वो गुस्से से चीख कर, झूठे नीच राक्षस, तू तू इतना गिरा हुआ है। गुमान गुस्से से, अरे मुझे नीच मत, नीच कहता है। सागर कहता है हाँ हाँ नीच, हजार बार नीच। तो गुमान गुस्से से, बीरबल मिट्टी के तेल का कनस्तर ला। कनस्तर मतलब जो टीन है ना उसको मंगा रहा है बीरबल से, इसे आज मज़ा चखा कर ही रहूँगा। अब देखिए आगे क्या हो रहा है। बीरबल चुप खड़ा सोच रहा है। अब गुमान से गुस्से में चीख कर कहते हैं मैं कहता हूँ ला। अब बीरबल जाकर चुपचाप कनस्तर लाता है। गुमान से कनस्तर लेकर सागर की तरफ बढ़ता हुआ। तो सागर जो है अपनी बात को कहता है कि हाँ हाँ कहूँगा, अब नीच कहूँगा और कहूँगा, इस प्रकार से इनकी जो कहा है इसमें कि नीच हज़ार बार नीच, तो कहते हैं कि हाँ हाँ मैं हज़ार बार कहूँगा।
तो गुमान सिंह गुस्से में कहेगा, सागर कहता है हाँ कहूँगा। गुमान सिंह आग बबूला हो जाता है, यानी कि अत्यंत क्रोध में आ जाता है वो। तो गुमान कहता है तो ले, तेल सागरमल पर छिड़कता है, अब भी सोच ले वरना माचिस जलाता हूँ। लेकिन सागरमल जो है वो भयभीत होने वाला नहीं है। वो कहते हैं जला ले। तो गुमान सिंह कहते हैं जला लूँ? तो सागर कहता है हाँ हाँ जला ले। तो गुमान सिंह माचिस निकाल कर निकाल कर जलाता हुआ, यह जलाई और अब अब तू देखते ही देखते राख हो जाएगा, बोल माफ़ीनामे पर दस्तखत करता है कि नहीं? सागरमल साहसपूर्वक नहीं करूँगा, जल जाना मंजूर है पर माफ़ी नहीं मांगूंगा। अब देखिए किस प्रकार से अंतिम समय तक वो सागरमल जो है घुटने टेकने के लिए तैयार नहीं है, हारने के लिए तैयार नहीं है, अपने मनोबल को नहीं गिरा रहे। अब हर प्रकार की परिस्थितियाँ उसके विपरीत हो चुकी हैं सागरमल के, लेकिन फिर भी वो कहता है कि माफ़ीनामे पर दस्तखत नहीं करूँगा, मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा। तो फिर गुमान गुस्से से नहीं मांगेगा, आखिरी बार पूछ रहा हूँ। सागरमल कहता है कि नहीं मांगूंगा राक्षस। तो गुमान कहता है राक्षस तो ले। अब माचिस लगा देता है, सागर के कपड़ों में आग लगती है, वह बुझाने का प्रयास करता है। गुमान सिंह और उसके साथी हंसते हैं, धीरे धीरे आग तेज होती है। तो इस दृश्य ये जो है, अब भी माफ़ी मांगे तो आग बुझ सकती है बोल। अब देखिए गुमान सिंह कहते हैं कि अगर अब भी तू माफ़ी मांगने के लिए तैयार है ना तो ये आग बुझ सकती है बोल। तो सागर कहते हैं कि अगर हो सके तो थोड़ा तेल और छिड़क दे गुमान सिंह है, ताकि तेरे और मेरे दोनों के मन के अरमान पूरे हो जाएं। अब तेरे और मेरे मतलब अब क्या अरमान है इनके मन के। अब गुमान सिंह के मन में ये था कि वो माफ़ी मांग ले नहीं तो उसको जला दूंगा। अब सागरमल कहता है कि मेरे जलने से एक नई क्रांति जो है वो जागृत हो जाएगी। तो इस प्रकार से वो कहता है कि तेरे और मेरे मन के जो अरमान है वो पूरे हो जाएं। और सागरमल कहता है कि मैं अपनी मातृभूमि के लिए अपने प्राणों का बलिदान दे दूं, यही मेरी आखिरी इच्छा है। तो गुमान कह हंसकर इसकी आखिरी इच्छा भी पूरे कर दो। अब तेल छिड़कता है, आग तेज होती है, सागर जलने लगता है और आग तीव्र होती है तो चीख पड़ता है। सागर कहता है भारत माता की जय, भारत माता की जय। तो गुमान सिंह हंसते हुए, अरे इसकी आवाज़ें दूसरों को सुनाई देंगी, इसके साथ साथ बोलो महारावल की जय ताकि इसकी आवाज़ दब जाए। अब देखिए किस प्रकार से षड्यंत्रपूर्ण जो है कार्य किया जा रहा है। अब सागरमल जल रहा है और वह भारत माता की जय बोल रहा है, लेकिन गुमान सिंह कहते हैं कि इसकी आवाज़ दूसरों को सुनाई न दे, तो इसलिए वो कहते हैं कि इसके साथ साथ तुम जो है ना अब अपने सिपाहियों से कहते हैं कि महारावल की जय बोलो ताकि इसकी आवाज़ दम जाए दब जाए। अब सागर ज्यों ही भारत माता की जय बोलता है, वे तीनों साथ साथ महारावल की जय बोलते हैं। उससे सागर की आवाज़ दब जाती है और सिर्फ सागरमल की जय सुनाई देती है, मानो सागरमल भी महारावल की जय बोल रहा है।
सागर जो है, भारत माता की जय जलने के कारण तड़पता है, भारत माता की जय। और वे तीनों उसके चारों तरफ़ हँसते हुए चक्कर लगाते हैं तथा महारावल की जय के नारे लगाते हैं। सागर थोड़ी देर तड़प कर भारत माता की जय, भारत माता की जय बोलता हुआ धरती पर गिर जाता है। गुमान सिंह और उसके साथियों के अट्टहास के साथ पर्दा गिरता है। अब देखिए किस प्रकार से सागरमल गोपा को असहनीय जो यातनाएँ दी गई और अंत में उनको ज़िंदा जला दिया गया। तो ऐसे सागरमल गोपा थे जिन्होंने अपनी मातृभूमि के लिए अपने जो प्राण हैं उनकी बलि दे दी और ज़िंदा जलना स्वीकार कर लिया। तो इस प्रकार से हमारी जो आज़ादी है वो सस्ते में नहीं मिली है। तो इसके लिए असंख्य जो क्रांतिकारी हुए हैं तो देशभक्त जो हुए हैं, उन्होंने अपने प्राणों के बलिदान से ही इस स्वतंत्रता रूपी वृक्ष को सींचा है। तो हमें भी चाहिए कि हम भी इस स्वतंत्रता रूपी जो वृक्ष है उसको सींचें और हमारा जो दायित्व बनता है मातृभूमि के प्रति, उसका भी हम निर्वहन करें। तो ये था अमर शहीद एकांकी, जिसका हमने अध्ययन किया है। तो इसी के साथ ही धन्यवाद।